बागपत के एक इंटर कॉलेज में महिला कर्मचारी की संदिक्द परिस्तितियों में गोली लगने के मामला सामने आया है मामला रमाला थानाक्षेत्र के आदर्श शिक्षा मंदर इंटर कॉलेज का है जहां गोली चलने की घटना उस वक्त हुई जब कॉलेज प्रबंधक की स्टाफ के साथ मीटिंग चल रही थी इसी दोरान कॉलेज प्रबंधक की लाइसेंसी रेवलवर से संदिक्द परस्तित्यों में गोली चल गई गोली वहां पर खड़ी कॉलेज की किलर्क द्रिश्टी चोहान पुत्री नरेश चोहान निवासी रमाला के पेट में जल लगी रेवलवर से अचाना गोली चलने से कॉलेज में हड़कंप मच गया आनन्फानन में युवती को बड़ोत के एक निजी अस्पताल में भरती कराये गया जहां उसका इलाज किया जा रहा है वहीं इस घटना के बाद कॉलेज प्रबंदक सवालों की घेरे में है क्यूंकि कॉलेज में गोली चलने के घटना दोपहर करीब डेड़ बजे की बताई जा रही है मगर कॉलेज प्रिशासन ने पीड़ता के परेजनों को इसकी सूचना तक नहीं दे परेजनों को इसकी जानकारी पुलिस से मिली जिसके चलते परेजन कॉलेज प्रिशासन पर सवाल खड़े कर रही है वही इस मामली में कॉलेज प्रबंधक नरेंदर सिंग का कहना है कि उनकी लैसेंसी रेवल्वर एक ठैले में रखी हुई थी जो की अचानक ठैला अचानक नीचे गर गया और रेवल्वर से अचानक गोली चल गई जो स्रिश्टी को जा लगी स्कूल में घटना हुई है क्या मामला है दरसा में बच्चों की तो छुटी थी वर्किंग डेट आनी स्टाफ की मीटिंग थी करीब मिटिंग एक दम जैसे खतम हुई तो सब अधर के लिए तैयार हो कचले मेरे पीछे आथ के पास में मेरा एक स्टूल रखे रहता है इस पर मेरा बैग रखा था यह कलर्क है काम करती है मेरा लग की तो उसनल वह सामान समेट ने कि लिए सामान उठाया तो स्टूल पर से बेग रहता मेरा नीचे गिरगा नीचे गिरेटा गन से गोड़ चलिए अपने आप है आपकी गंती आपकी गंती आपकी गंती लाइसे गंती एसे कैसे चल गई अटर शिक्षा मंदिर इंटर कॉलेज बराल के प्रवंधक नरेंदर सिंग का खुद का कहना है रेवलवर लॉक थी और जिस समय थेला नीचे गिरा गोली अचानक सुयम चल गई ये एक बड़ा सवाल है कि रेवलवर लॉक होने के बाद गोली कैसे चल सकती है कॉलेज प्रबंधक की ये बात परेजनों को पूरी तरह से गले नहीं उतर रही अब परेजनों की तहरीर और पीड़ता के बायान के आधार पर कुलिस मामली की जाच में जुटी है पंजाब के स्री टीवी के लिए बाग उपत से विवेक कौशिक के रिपोट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद